Hello everyone, welcome to our channel. आशा करते हैं सभी स्वस्थ होंगे। तो चलिए आज घर पर ही हम इंस्टेंट cake बनाएंगे जो घर के ही सामान से हम इजीली बना सकते थे और ये सॉफ्ट फ्लफ़ी हर तरह से आपको परफेक्ट बनेगा। मैं जो मेजरमेंट बताऊंगी। तो चलिए पहले तो हम शुगर पाउडर बना लेते हैं। अगर आपके पास शुगर पाउडर है तो आप एक कप तक यूज़ कर लीजिएगा इस रेसिपी के लिए। और साथ ही में एक कप तक मैं रवा ले रही हूँ, सूजी जो बारीक होता है उसको मैं दरदरा पीस लूँगी, फाइन पाउडर नहीं बना रही हूँ। तो चलिए रेसिपी की ओर। इसके लिए मैंने एक बाउल पे तीन टेबलस्पून तक ऑयल डाल रही हूँ। आप अनफ्लेवर वाला लीजिएगा, सरसों का छोड़ के कौन सा भी ले सकते हैं। और इसमें जो शुगर पाउडर है उसे अच्छी तरह से हम एक बार मिक्स कर लेंगे। फिर उसमें हम आधा कप तक दही डालेंगे। मैंने जो दही लिया है आधा कप तक, वो खट्टा नहीं है। और साथ ही मैं वेनिला फ्लेवर डाल रही हूँ। अगर आपका पास वेनिला एक्सट्रैक्ट है तो एक्स्ट्रा डाल लीजिएगा, मेरे पास फ्लेवर है तो मैं फ्लेवर डाल रही हूँ इसको। और अभी अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। आपको और एक बात इसमें याद रखना है, इस रेसिपी हम कोई भी वाटर का बिल्कुल यूज़ नहीं करेंगे। और हम जब इसको मिला रहे तो इसमें कोई भी लम्स बिल्कुल नहीं होना चाहिए। देखिए अच्छी तरह से पिघल चुका है। तो चलिए हमने जो दरदरा किया हुआ रवा है इसमें थोड़ा थोड़ा करके डाल के अच्छी तरह से बैटर को मिक्स कर लेते हैं। आपको मिक्स करते हुए देखना है कि इसमें कोई भी लम्स ना रहे। cake बनाते हुए अगर लम्स रहेगा तो यह अच्छा नहीं बनता है। तो चलिए अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेते हैं इसको। अगर आपका बैटर अगर गाढ़ा हो गया है तो आप इसमें सिर्फ कच्चा दूध ही यूज़ कीजिएगा, पानी का बिल्कुल यूज़ मत कीजिएगा। अब इसमें हम मिल्क पाउडर डालेंगे। अगर आपके पास है मिल्क पाउडर तो एक चार टेबल स्पून तक डालिएगा। अब इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। इसमें भी किसी तरह का लम्स नहीं रहना चाहिए। और इसमें हम कोई बेकिंग पाउडर या बेकिंग सोडा बिल्कुल हम यूज़ नहीं कर रहे। मैं ये जो है इनो का एक पैकेट है वो डाल दे रही हूँ और इसे मैं कच्चे दूध से एक्टिव कर ले रही हूँ थोड़ा सा। तो देखिए ये एक्टिव हो चुका है। तो चलिए अब इसको मैं अच्छी तरह से एक बार मिला लेती हूँ। किसी तरह का इसमें देखिए बबल झाग आ चुके हैं, तो हमें इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। हमने इसमें रवा का यूज़ किया है तो इसे करीबन हम आधे घंटे के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देते हैं और साथ ही में तब तक हम कुछ प्रिपरेशन और कर लेते हैं। तो चलिए मैंने बेकिंग टिन जो लिया है राउंड वाला, आपके पास जो भी शेप आप ले सकते हैं, उसको ऑयल से अच्छी तरह से कोटेड कर लीजिएगा और साथ ही में एक टेबल स्पून मैदा डाल के उसको भी अच्छी तरह से कोट कर लीजिएगा। मैं नीचे बटर पेपर लगा रही हूँ, नॉर्मल तो ज़रूरत नहीं है लेकिन मैं बटर पेपर लगा ले रही हूँ। अगर आपके पास बटर पेपर है तो भी डाल लीजिएगा। साथ में इसमें इसमें हम कुछ tutti frutti का भी यूज़ कर रहे हैं। आपने अगर मैं देखा होगा कि ये मैंने tutti frutti घर पे ही बनाया है, इससे पहले आपको रेसिपी में मिल जाएगा, तो ज़रूर जाके एक बार चेक कर लीजिएगा। तो चलिए इसमें मैंने एक दो टेबल स्पून तक वेनिला फ्लेवर डाल रही हूँ और साथ ही में एक आधा टेबल स्पून तक ही मैंने इसे मैदा डाल के उसको अच्छी तरह से कोट कर रही हूँ। अगर हम मैदा से कोट करते हैं तो क्या होता है, tutti frutti जो है एकदम तले पे जाके चिपक नहीं जाता, ये पूरे cake में हमें मिलता है।
अगर हम इसमें मैदा यूज़ नहीं करते तो एकदम नीचे जाके बैठ जाता है। तो चलिए हम आज इसको कुकर में बना रहे हैं। तो कुकर में मैंने ये साल्ट डाल रही हूँ, इसे अच्छी तरह से मैं करीबन 10 मिनट के लिए प्री हीट कर लूँगी। और एक बात, इसमें से आपको विज़ल को निकाल देना, विज़ल आपको नहीं रखना है। देखिए करीबन आधे घंटे के बाद अच्छी तरह से सूजी भी फूल चुका है। तो चलो एक बार अच्छी तरह से मिक्स करके भी दिखाती हूँ कि इसका टेक्सचर बराबर है ना, ये गाढ़ा होना चाहिए ना आपको पतला होना चाहिए। इस तरह से आपको पूरे को डाल देना है और इसमें हम tutti frutti डाल दे के करीबन दो से तीन बार हम टैप कर लेंगे। मैं वो क्लिप्स मिक्स हो चुका है तो ज़रूर टैप कर लीजिएगा। अब इसे एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं tutti frutti को। देखिए कितने अच्छी तरह से पूरे इसमें दिख रहा है। तो चलिए कुछ हम ऊपर से भी tutti frutti को डाल देते हैं और इसे आप दो बार टैप कर लीजिएगा। तो चलिए हम अभी कुकर में आज बना रहे हैं, आप चाहे तो इसे कढ़ाई पे भी बना सकते हैं। इस तरह का स्टैंड है तो उसे यूज़ कर लीजिएगा। मैं स्टैंड जो है थोड़ा सा छोटे है तो इससे क्या होगा, जो केक टिन है उस नमक के साथ चिपक जाएगी, इसलिए मैं कटर लगा रही हूँ और इसके एकदम सेंटर पे रख दे रही हूँ। और सेंटर में रखने के बाद आपको ये देखिए एक साइड में थोड़ा ज़्यादा है, एक साइड में कम है, तो मैं इसको एडजस्ट कर दूँ जिससे पूरी तरह से हवा जो है एक इक्वली रहे। और इसे हम 45 मिनट्स के बाद ही चेक करेंगे। अब बार बार इसको खोलना मत, जिससे क्या होता है ये अच्छी तरह से पकता नहीं है। देखिए अभी भी ये कच्चा है 45 मिनट्स के बाद भी। तो चलिए और 15 मिनट के बाद मैं इसको देख, जब भी आप चेक करोगे अगर आपका टूथपिक साफ निकले, कुछ भी आटा उसमें नहीं है, चिपका नहीं है, तो समझ लीजिएगा ये पक चुका है। मुझे तो एक घंटा लगा है गैस पे लो फ्लेम में। तो चलिए अभी इस तरह से 45 मिनट्स के बाद चेक कर लीजिएगा, फिर से एक बार 10 मिनट पंद्रह मिनट रख लीजिएगा तो ये बन जाएगा। देखिए कितने अच्छे से कलर भी, और मैं आपको एक निकाल के कट करके बताती हूँ कि ये कितना सॉफ्ट भी बना है। और साथ ही में मेरे चैनल को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, और साथ ही में कमेंट में बताइएगा कि आपको रेसिपी कैसे लगी है। तो चलिए एक दो तीन बार हम ट्रैप करते हैं। देखिए अच्छी तरह से केक का टिन जो है निकल चुका है। तो चलिए साथ ही में हम जो बटर पेपर है उसे भी निकाल देते हैं। देखिए कितना खूबसूरत कलर आ चुका है और देखेंगे कितना सॉफ्ट भी बना है। तो देखिए कट करने से पता चल रहा है कि कितना सॉफ्ट भी बन चुका है। तो आप जो शेप में देना चाहते बना लीजिए। और ये घर का ही बना हुआ है तो आप बच्चे को बेझिझक दे सकते हैं, बच्चे हो बूढ़े हो किसी को भी दे सकते हैं, क्योंकि घर का बनाया हुआ केक है। ना ही इसमें हमने मैदा यूज़ किया है, ना ही कोई baking soda baking powder use किया है, ना ही एग है। तो बेझिझक बना के बच्चों को दीजिएगा और एंजॉय this recipe. फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। इसी तरह से मुझे सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching.